आपने अक्सर रेल प्रशासन को डंडा चलाते हुए देखा होगा, लेकिन हम बता दें अब रक्सौल के जीआरपी की एक मैडम है जो पेन चलाती हुई दिखाई देंगे। आप
जो रेल के आसपास जो झुग्गी झोपड़ी में बच्चे रहते हैं, जो विद्यालय नहीं जा पाते हैं, जो समाज के मुख्य धारा से कट चुके हैं, उनको समाज से मुख्य समाज की मुख्य धारा से जोड़ने का कार्य।
देख सकते हैं आने वाले दिन के यह भारत के भविष्य हैं और यहाँ पे भारत के भविष्य बनाए जा रहे हैं। बच्चे हैं और बच्चे को कहीं ना कहीं आगे बढ़ाने में जीआरपी रक्सौल जिस तरह से तत्पर है या कार्य कर रही है, यह कार्य जो आपने अनेकों बार देखे होंगे से रेल प्रशासन को अपराधियों से सामना होता है, अब छोटे छोटे बच्चे से भी सामना करना पड़ेगा। मकसद एक है से बच्चों को पढ़ाना है और कैसे देश को आगे बढ़ाना है। आज कहें तो यहाँ पे रेल डीएसपी बेतिया उमेश कुमार के द्वारा इस पाठशाला का उद्घाटन हुआ है। डीएसपी सर से बात करते हैं, सर आखिर ऐसा जहन में क्या आया से रेल प्रशासन को भी अब पढ़ाना चाहिए? सर स्वागत है।
रेल प्रशासन को पढ़ाना चाहिए, इसके पीछे मुख्य उद्देश्य यही है कि जो रेल के आसपास जो झुग्गी झोपड़ी में बच्चे रहते हैं, जो विद्यालय नहीं जा पाते हैं, जो समाज के मुख्य धारा से कट चुके हैं, उनको समाज से मुख्य समाज की मुख्य धारा से जोड़ने का कार्य करना है। और इनमें अगर काफ़ी कुछ बच्चे पता चल रहा है धीरे धीरे कि ब्रिलियंट भी है तो उनको आगे भी असिस्टेंस दिया जाएगा और इससे क्राइम कंट्रोल में भी हेल्प मिलेगा। जो बच्चे क्राइम की ओर अग्रसर हो रहे हैं उनको शिक्षित करके हम लोग आगे बढ़ाने का कार्य करेंगे।
ये लगभग सर कितने जगहों पे यह पढ़ाई की पाठशाला चालू हुई, कुछ बताइए।
ये मुजफ्फरपुर में ऑलरेडी चल रहा है और ये यहाँ चल रहा है, बेतिया में भी स्टार्ट करने की योजना है।
तो सर इतना अच्छा कार्य है, आप बताएं हैं से हमारे rail SP Kumar Ashish sir का यह ड्रीम प्रोजेक्ट है से जितने भी हमारे डिवीजन में रेल थाने हैं सब में पढ़ाना चाहिए, नहीं लगता है इसको देश भर में आगे बढ़ाना चाहिए?
बिल्कुल बढ़ाना चाहिए, लेकिन इसमें प्राथमिक समस्या यह रहेगी बच्चे को ये करना, इकट्ठा करना। बच्चे इकट्ठा हो जा रहे हैं, दस पंद्रह भी इकट्ठा हो जाने के बाद में हम लोग स्टार्ट कर दे रहे हैं।
तो सर ऐसा जैसे बता रहे हैं, लग रहा है यहाँ से रेल एसपी मुजफ्फरपुर से जब उनका तबादला हो जाएगा तो ये पाठशाला बंद हो जाएगा।
नहीं, बिल्कुल नहीं बंद होगा, ये आगे भी चलता रहेगा।
सर हैं अनिल कुमार जी, इनसे बात करते हैं। तो सर बहुत अच्छा कार्य है, हम अक्सर देखते हैं सख्ती के साथ मेरे प्रशासन को पेश आते हुए और बच्चों को पढ़ाई पढ़ाते हुए भी यहाँ पे दिखाई देगा।
ये जो है जीआरपी के अपना एसपी साहब का बहुत बड़ी पहल कही जाएगी रेल प्रशासन के तरफ से कि जो अनाथ बच्चे हैं, आवारा हैं या लावारिस समझिए, जो <clears throat> पाठशाला वगैरह में नहीं जा सकते हैं, उन बच्चे को इकट्ठा करके हमारे जीआरपी के बड़ा बाबू या उसके कांस्टेबल एसआई वगैरह जो भी होंगे वो इकट्ठा कर करके और सभी बच्चे को अगर शिक्षित कर देंगे तो उनका झुकाव जो है किसी प्रकार के अपराध के तरफ नहीं होगा और अपराध के लिए नहीं सोच सकते हैं। ये बहुत बड़ी पहल कही जाएगी हमारे डीएसपी साहब के तरफ से भी, जो कि मुजफ्फरपुर के बाद पहली बार है सो रक्सौल में इस तरीके को देखने को मिल रहा है।
और आप और आप देख सकते हैं कितने नन्हे छोटे छोटे बच्चे हैं और यह हाथ में स्लेट लिए हुए हैं। आपने बचपन में गुड इंग्लिश मनोहर पत्ती देखा होगा और कहें तो आज रेल डीएसपी के द्वारा यह सब चीज़ें भी दी गई है और हमको लगता है ये बच्चे निश्चित आगे बढ़ेंगे। आप लोग पढ़ना चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं?
चाहते
आप पढ़ना चाहते हैं? आप अभी चाहते हैं?
चाहते
क्या बनना चाहते हैं आगे बढ़ पढ़ क्या चीज?
पुलिस पुलिस।
पुलिस बनना चाहते हैं। चलिए देख सकते हैं एक बच्ची है, थोड़ा सा उठ जाइए, थोड़ा सा उठ जाइए। और देख सकते हैं कितनी प्यारी बच्ची है जो अभी से ही पुलिस के कार्य को देखते हुए यह पुलिस बनना चाहती है। पहली बार हम किसी छोटे बच्चे से मिल रहे हैं जो पुलिस बनना चाहती है।
चांदनी कुमारी।
चांदनी जी कहाँ से हैं? रक्सौल से ही है?
रक्सौल से आए हमारे घर रामजी चौक है।
रामजी चौक है। पिताजी क्या कार्य करते हैं?
पिताजी बाहर रहते हैं जलंधर। मेरे पिताजी शादी दोसर किया है। हमारे मम्मी तो कबाड़ चुन के खिलाती है।
और हम आपको बता दें इनके पिताजी जलंधर रहते हैं, जैसे कि बता रही है मम्मी जो है कबाड़ चुनने का कार्य करते हैं। आप पढ़ाई करना चाहती हैं?
हाँ।
आगे क्या बनना चाहती हैं?
हम पुलिस बनना चाहते हैं।
आप भी पुलिस ही बनना चाहती हैं।
हाँ।
देखिए एक समाज के द्वारा हम कहें रेल प्रशासन के द्वारा एक बच्ची को अनेकों को पढ़ाया जा रहा है और उनकी उनके कार्य को देखते हुए इनको इतना अच्छा लग रहा है कि ये भी पुलिस बनना चाहती है। वाकई लग रहा है हमारा देश बदल रहा है।
My name is Kajal Kumari.
Kajal Kumari कहाँ से हैं?
Raxaul मौजे वार्ड नंबर तेरह में।
आपके पिताजी क्या करते हैं?
मूंगफली बेचते हैं।
मूंगफली बेचते हैं। आप क्या चाहती है बनने के लिए?
कुछ आप डॉक्टर बनिएगा।
डॉक्टर बनेंगे।
चलिए अच्छी बात है, बहुत ही अच्छा चयनित है। कुछ बच्चे पुलिस बनना चाहते हैं या डॉक्टर बनना चाहती है, हालांकि सेवा की भावना सब में है। चलिए मैडम पढ़ाती हैं, थोड़ा सा आपसे बात करेंगे। अनेक अनोखा तरीका है आपका पढ़ाने का। से मैडम बहुत अच्छे कार्य कर रहे हैं, देख रहे हैं जो झुग्गी झोपड़ी बच्चे और जो भी हैं, किसी के पिताजी मूंगफली बेचते हैं, किसी के पिताजी, किसी की माँ कबाड़ चुनती है। बहुत अच्छे कार्य हैं और बच्चे बता भी रहे हैं हमें पुलिस में जाना है। क्या लगता है वाकई में काबिलियत है आपके बच्चों में? टीचर चूंकि आप ही हैं।
जी लगता तो है फ़िलहाल। अभी तो बेसिक ही नॉलेज इन लोगों को मिल रहा है। आगे देखिए जितना ये इम्प्रूव कर सके।
यानी कि आपने जिस तरह से बेस्ट करके जीआरपी में आए हुए हैं वैसा ही सांचे में इनको ढाल दीजिएगा।
जी कोशिश तो है।
और वाकई में कोशिश करने वालों की हार नहीं होती है। और मैडम स्पष्ट बोल रही है हम अपना बेस्ट देने का प्रयास करेंगे। देख सकते हैं आने वाले दिन के यह भारत के भविष्य हैं और यहाँ पे भारत के भविष्य बनाए जा रहे हैं। बच्चे हैं और बच्चे को कहीं ना कहीं आगे बढ़ाने में जीआरपी रक्सौल जिस तरह से तत्पर है या कार्य कर रही है, यह कार्य शोभनीय है।